असलाम अलेकुम students and welcome to another lecture of law with Delhi आज के lecture में हम exemption clauses बढ़ेंगे और उसका control बढ़ेंगे सबसे बले हैं आपको ये बता दूँ कि exemption clauses होती क्या है exemption clauses दो तरह की होती है एक होती है exclusion clause एक होती है limitation clause आपने एकसर अगर दुकानों पे जाकर कहीं देखा हो लिखा हुआ बाके हम फलानी फलानी चीज़ के जिम्मेदार नहीं होगे अपनी चीज़ों की खुद हिफाज़त करें इदारा जिम्मेदार नहीं होगा हम किसी भी चोरी के समान की जिम्मेदारी नहीं करेंगे गाड़ी अपने रिस्क पे खड़ी करें हम जिम्मेदार नहीं होंगे वगयरा वगयरा यह सारी exemption clauses होती है यह contract में भी होती है taught में भी होती है taught की exemption clauses आपने देखे होंगी अगर आप mcdonald's गरा कहीं जाते हैं तो वहाँ आपने देखा होगा कि कि वहाँ पे एकसर उन्होंने रखे लगाया होता है caution wet floor इसका मतलब है अगर आप गिर गए तो हम जिम्मेदार नहीं है अब यह दो तरह की होती है एक exclusion clause होती है और एक limitation clause होती है कि जो दूसरी party है उसने बिल्कुल ही अपनी liability को exclude कर लिया है और limitation clause का मतलब होता है कि उसने अपनी liability को limit कर लिया है कि हम इस हद तक जिम्मेदार है बाकि जिम्मेदार नहीं है अब इस चीज़ को courts जो है नवा control भी करती है वो control इसलिए करती है ताकि कोई भी बंदा कोई भ which controls रखें हैं इनके उपर अब सबसे पहले common law के controls देख लेते हैं common law के अंदर common law यह कहता है कि हमेशा कानून जो है law जो है वो weaker party को protect करता है against the party which has the higher या which has the stronger bargaining power for example जब आप कोई चीज खरीदने जाते हैं कोई चीज किसी brand पे लेने जाते हैं तो आप उनकी terms पे वो चीज खर ने पढ़ते हैं तो इसलिए court ने एक three stage process रखा है establish करने का कि exemption clause जो है उसको कैसे properly incorporate किया जाए कैसे rely किया जाए और कब rely ना किया जाए पहला point यह कहता है कि exemption clause जो होनी चाहिए वो actual term of contract होनी चाहिए for example वो ऐसे ना हो कि आपने properly उसको contract के अंदर incorporate ही नहीं किया कहीं और का रही है क्या वो वह कि उसकी protection के लिए डाली गई है कहीं को energized फाइदा तो नहीं उसका उठाया जा रहा मतलब उसके पेचे को fraud वगएरा तो नहीं और तीसी चीज जो है वो यह है कि courts ने कुछ number of test design किये हैं देखने के लिए कि इस तरह की जो clause exemption clause यह valid होगी यह नहीं होग सबसे पहले हम rules of incorporation देख लेते है rules of incorporation यह है कि सबसे पहला rule जो incorporation का है वो है by signature मतलब कि आप contract के अंदर ही exemption clause डालें और दूसरी party से sign ले लें दूसरी party जब sign कर देती है exemption clause पे तो फिर यह matter नहीं करता कि exemption clause उन्होंने पड़ी थी कर नहीं पड़ी थी जब वो sign हो गया तो installments देनी छोड़ दी जब उसने installments देनी छोड़ दी तो company ने sort किया कि हमारी installments दो उसने installments नहीं दी उसने कहा जिए आपकी vending machine खराब हो गया लेकिन contract के ओपर यह mention था कि vending machine को कुछ भी हो खराब हो जो भी हो installments जो है वो आपने पूरी देनी है और उसके उसको पर signature भी थ पिर incorporate किया जाए by reasonable notice. Reasonable notice का मतलब है कि at the time of entering the contract जब contract बन रहा है दोनों parties का at that very time आप बताएं अगर कोई exemption गया, exemption, exclusion, limitation clause है तो Oliver's is Marlboro Court hotel में एक लड़की इस तरह ही hotel लेती है, room book करती है, कमले में चले जाती है, वहाँ अपना fur coat लड़काती है और बाहर घूमने पिरने चले जाती है, जब वापस आती है तो देखती fur coat गायब होता है, अब जब fur coat गायब होता तो जाके वो अपनी hotel management को कहती है कि पर rely करने की कोशिच की, court ने उस term को invalid कर दिया और hotel management से का कि आप उस term के ओपर rely नहीं कर सकते, क्यूं? क्यूंकि आपने at the time of contract, क्यूंकि contract कहा हो रहा था? reception पर, जब आप रूम लेते हैं तो आप reception के ओपर बैठके contract कर रहे होते हैं, अगर को exemption के limitation, exclusion clause होती है, तो वहाँ ब अपस्तारा में पहले से dealing कर रही होर काफी अरसे से dealing कर रही हो तो फिर इस तरह की exemption clause वगराए अगर हो, अगर उस पर rely करते हैं और काफी अरसे से करते आ रहे हैं, तो फिर इस तरह के मामले में court जो है, वह एकसर exemption clause को imply भी कर देती है, क्योंकिने की clause जो हो इंप्लाइड है वो उसके उपर रिलाय से सेक्सफिली नहीं कर सकेंगी और कोर्स उनको accept नहीं करेगा इसमें हम दो केस देख लेते हैं जो comparison के लिए बहुत अच्छे हैं Parker vs. South Eastern Railway Company 1877 का और Thompson vs. LMS Railway 1930 का अब जो Parker vs. South Eastern Railway Company का केस है नहीं इसके अंदर टिकेट के पीछी साइड पर लिखावा था कि we will not be responsible for anything stolen which exceeds 10 pounds कि अगर कुछ 10 pounds से जादा exceed कर जाएगा तो हम उसके जिम्मेदार नहीं है लेकिन the thing is कि टिकेट के पीछे कौन देखता है अगर सारी सारी डीटेल टिकेट की टिकेट के ऊपर फ्रेंट पर लिखी वी है तो टिकेट घुमा आगे पीछे कौन देखता है शाएद 2-3 लोग देखते होंगे कोर्स ने उस कंपनी को उस टर्म के ऊपर रिलाय करने से मना कर दिया था कि आप इस टर्म पर रिलाय नहीं कर सकते आपने सफिशेंट नोटेस या सफिशेंट इन्फरमेशन नहीं दी वी आपने प्रॉपरली अवेर नहीं किया वा पार्टी को कि ऐसी कोई टर्म भी लिखी हुई है टिकेट के पीछे दूसरा जो इसका केस है आपने सफिशेंट अवेरनेस के लिए सफिशेंट नोटिस दिया हुआ है इस बंदे का लगे चोरी हुआ था, he was an uneducated person, he could not even read लेकिन फिर भी चुके उन्होंने अपना काम पूरा किया था company ने तो they were able to rely on their term उससे अगला point ये है कि जिस document पे या जहां पे वो term लिखी हुई है that has to be something important, something contractual in nature अगर कोई बहुत not important जगह पे आप इस तरह की term लिख देते हैं तो courts जातर accept नहीं करते कि उनके ओपर incorporation होगी इसका जो case है वो चाबल टन वर्सिस बैरी है जिसके अंदर एक बंदे ने deck chairs rent पे ली थी और वो जो पैसे दे के receipt मिलती है उसके ओपर term लिखी हुई थी कि जो company है वो liable नहीं होगी अगर कोई deck chair to tv निकले और उससे चोट लग जाए deck chair to tv निकली चोट लग गई जब उसने case किया तो company ने उससे term पे rely करने की कोशिश की कि हमने तो लिखा हुई तो court ने उनको नहीं rely करने दिया, code ने accept नहीं किया उसको उनने कहा कि receipt के ऊपर जो लिखा है आपने that receipt is not anything important not contractual in nature, बहुत से लोग तो receipt मिलते वैसी फैंग देते हैं, they hardly bother to read it, तो that was not a good place to incorporate a term like that उसके बाद हम देखते हैं कि parties जो हैं, जो exemption clause पे rely कर रही है, उनकी duty है, that they have to bring the other parties attention on it, कि दूसरी party को पता लगाना आपका काम है, कि भाई ये incorporation कीवी है, हमने एक exemption clause की है, देख लें, आपको पता होना चाहिए, contract करने से पहले हैं, contract करते हैं, वक्त और ये बहुत high duty है, इस चीज़ को achieve करने की, उस party के उपर, जो party incorporate कर रही है, उस contract के अंदर ऐसी term, Thornton versus Shool and parking के अंदर भी इसी तरह term एक fail हुई थी, क्योंकि वो term अंदर लिखी वी थी parking area के, हलाँ के contract वहाँ हो रहा था, जहाँ parking होती है, जहाँ गाड़ी खड़ी होती है, और जहाँ ticket ली जाती है, actual contract वहाँ हो रहा होता है, अंदर नहीं हो रहा होता है, लेकिन वो अंदर exemption clause लिखी ही, कि we will not be responsible for any damage to the car or person, whatever, ठीक हो गया, लेकिन अब एक और point यहाँ पर यह है, वो यह है कि अक्सर ऐसा भी होता है कि जितनी भी ऊपर in corporation के rules लिखे में, वो पूरे rules okay भी हो, perfect भी हो, तो भी there are certain points जिनकी वैसे कि term अक्सर fail हो जाती है और courts उसको accept नहीं करते, उसमें contra preferentum rule है, negligence है, और seriousness of the breach है, यह तीनों points हम अगले lecture में पढ़ेंगे, तब तक के लिए, बाबाए! के लिए пять, जाए खूरे जाओेंगे!